Hello friend, welcome to our channel Pharmacy Dictionary. आप देख रहे हैं हमारा मेडिसिन रिव्यू एक्सक्लूसिव सीरीज। इस सीरीज में हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन के इंडिकेशन के बारे में, यानी कि वो किस लिए यूज करते हैं, उनके कॉन्स्टिट्यूएंट के बारे में, और हर एक कॉन्स्टिट्यूएंट का अगर उसमें एक से ज्यादा है तो उसका इंडिविजुअल मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट और प्रोफेशनल फार्माकोलॉजिस्ट हूं। 11 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है मेडिसिन के रेस्पेक्ट में। आज की वीडियो में मैं एक नहीं बल्कि दो प्रोडक्ट को एक साथ मर्ज करके एक्सप्लेन करने वाला हूं, क्योंकि मैक्सिमम डॉक्टर जो स्किन स्पेशलिस्ट होते हैं इन दोनों को एक साथ मिक्स करके यूज करने की सलाह देते हैं। लेकिन ये हर बार नहीं हो सकता, ये डिपेंड करता है कि सिचुएशन कैसी है। अधिकतर ऐसा होता है, ये मैं कह रहा हूं। अगर आप इनका यूज समझ जाएंगे तो इंडिविजुअल कंपोनेंट भी अगर आप यूज कर रहे हैं तो भी आपको समझ में आ जाएगा। कुछ दिन पहले मैंने एक 2-4 वीडियो बनाए थे स्किन के ऊपर, खास करके आपके फेस के ऊपर अप्लाई किए जाने वाले और बॉडी के दूसरे पार्ट्स में अप्लाई किए जाने वाले क्रीम्स के बारे में। क्या आप जानते हैं कि एक कॉस्मेटिक का कितना क्रेज बढ़ रहा है आज के दिन में? इसलिए नहीं कि केवल आपको सुंदर दिखना है, बल्कि इसलिए भी क्योंकि यह आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करता है। छोटा सा एग्जांपल अगर आप लेना चाहें तो इसकी महत्ता को, इसकी इंपॉर्टेंस को बड़ी आसानी से समझ जाएंगे। अगर कोई व्यक्ति बहुत अच्छा दिखता है, ये मेरा ओपिनियन नहीं है, बस एक जो चल रहा है उसी के बारे में बात कर रहा हूं, मैं इससे सहमत नहीं हूं। एक आदमी जो अच्छा दिखता है उसके अंदर ये कॉन्फिडेंस होता है कि मैं कहीं भी जाकर के किसी से भी बात कर सकता हूं, उसे अंदर से कोई लैक ऑफ कॉन्फिडेंस महसूस नहीं होता। बट अनफॉर्चुनेटली अगर किसी व्यक्ति के बॉडी के पार्ट में या चेहरे पर कोई ऐसा अपीयरेंस दिखने लगे जिसकी वजह से वो थोड़ा सा कॉन्फिडेंट फील ना करे, तो वो आपके या उस व्यक्ति के अंदर के मोटिवेशन को थोड़ा सा डाउन कर सकता है, जबकि ऐसा होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। आप कैसे दिखते हो, क्या प्रॉब्लम है, उसका आपके अंदर के कॉन्फिडेंस और दिमाग के नॉलेज से कोई लेना देना नहीं है। फिर भी एक इशू है तो इसे सॉल्व किया जा सकता है अगर, तो बिल्कुल सॉल्व करना चाहिए। इसको सॉल्व करने से अगर एडवांटेज मिल रहा है तो then what is the problem, आपको इसको सॉल्व करना चाहिए। ऐसे ही एक प्रॉब्लम है जिसे हम झाइयों की प्रॉब्लम बोलते हैं, यानी कि एक ऐसी प्रॉब्लम जो मोस्ट ऑफ the cases आपके फेस के या फेस के किसी पर्टिकुलर एरिया में देखने को मिलता है। और ये प्रॉब्लम क्या है, कैसे होता है, कैसे आपका ड्रग काम करता है, उन सब के बारे में हम विस्तार से जानेंगे। पहले ये जान लेते हैं कि आज मेरे हाथ में ये दो प्रोडक्ट कौन कौन से हैं जिनका कॉम्बिनेशन फॉर्म हमको यूज करना है। मेरे हाथ में जो पहला प्रोडक्ट है उसका ब्रांड नेम है Melapik HQ और इसके अंदर के एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है आपका hydroquinone cream USP, United State Pharmacopoeia की गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली। दूसरा जो मेरे हाथ में प्रोडक्ट है वह आपका Desosoft Lotion, जिसके अंदर का एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है डेसोनाइड लोशन, जो कि इसका एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है। तो आखिर ये दोनों प्रोडक्ट कैसे काम करते हैं, किसके लिए काम करते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसी झाइयों के बारे में। झाइयां जिसे आप अक्सर देखते हो कि आपके फेस पे मोस्ट ऑफ the cases इस वाले एरिया पे, चिक्स के पार्ट वाले पे थोड़े थोड़े आपको brown dot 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 patches नजर आते हैं, जो प्रोग्रेसिव तरीके से बढ़ सकते हैं या उसी के हिसाब से स्टॉप हो सकते हैं।
वैसे तो ये प्रॉब्लम मेल और फीमेल दोनों के लिए कॉमन है, बट अगर आप देखें उनके होने के चांसेस का तो फीमेल पे ये ज़्यादा अफेक्ट करता है। और खास करके ऐसे केस में जहां पे प्रेगनेंसी हो चुकी हो, प्रेगनेंसी की प्लानिंग के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, तो फिर ये आपकी प्रॉब्लम थोड़ा सा और बढ़ सकता है, क्योंकि उस स्टेज में कई सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं और ये हार्मोनल चेंजेस इस तरह की इश्यूज को और अच्छे से लेकर के आ सकने की प्रॉपर्टी रखते हैं। तो ये जो आपका झाइयां हैं वो बेसिकली आपके स्किन की कॉस्मेटिक कंडीशन है जिसमें हाइपर पिगमेंटेशन होता है, यानी कि वहां पे जो स्किन का कलर है वो थोड़ा सा ज्यादा दिखाई देने लगता है। जरूरी नहीं कि आपके इसी गाल के आसपास हो, ये आपके फेस पे, फोरहेड पे, चिक पे, नीचे वाले पार्ट पे, ठुड्डी पे या कहीं भी ये चीजें हो सकती हैं। इसके कई कारणों में से एक कारण ये भी है कि आपका स्किन जो है वो ऐसे ऑब्जेक्ट के कांटेक्ट में आ रहा है जिसमें कोई एलर्जिक रिएक्शन कॉज करने की एबिलिटी है, या फिर आप सन के एक्सपोजर में ज्यादा जा रहे हैं without using any sun protective cream, तो फिर आपको ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उस पर्टिकुलर पार्ट में brown brown dot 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 substance दिखाई देते हैं। ये क्यों होता है? ये होता है आपके हाइपर पिगमेंटेशन की वजह से। तो ये वर्ड भी आप समझ लीजिए कि क्या होता है हाइपर पिगमेंटेशन, कैसे होता है और कौन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। हाइपर पिगमेंटेशन बना हुआ है दो शब्दों से, जिसमें से पहला है हाइपर, इसका मतलब होता है ज्यादा, और पिगमेंटेशन का मतलब होता है कलरिंग। तो अब कभी भी आपके बॉडी के फेस के कोई एक पर्टिकुलर पार्ट पे, वहां पे सेल में जो स्पेसिफिक सेल है जिसे हम बोलते हैं मिलेनोसाइट, मेलेनिन बनाने वाले सेल जो कि कलर के लिए इंपार्ट करते हैं मेलेनिन, जो कि एक कलर है, वो अधिक मात्रा में बनने लगता है, तो वहां की जो त्वचा है वहां का रंग जो है वो थोड़ा डार्क होने लगता है। तो आपका ये एक कारण है आपके इस तरह के झाइयों के बनने के पीछे। तो अगर आपको उसको कम करना है तो आपके पास पॉसिबिलिटीज क्या है? ये आपका पॉसिबिलिटीज नंबर 1 ये कहता है कि जो पिगमेंटेशन है हाइपर लेवल पे वो क्यों जाता है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट लेके आपको बताता हूं। जब कभी भी हम धूप में जाते हैं ना, तो हमारे जो पिगमेंट सेल है वो ओवर एक्टिव हो जाते हैं, ताकि सूर्य से निकलने वाले अल्ट्रावायलेट रेड से आपको बचाया जा सके। ये उनका एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। बट जब जब भी आप सूर्य के कांटेक्ट में ज़्यादा जाएंगे तो वो पिगमेंटेशन ज़्यादा होगा, वो डार्क स्पॉट ज़्यादा बनते जाएंगे। अब आपको ये चीज़ ठीक करनी है तो आपको पिगमेंटेशन को रोकना पड़ेगा। पिगमेंटेशन को रोकना है तो आपके मिलेनोसाइट को अफेक्ट करना पड़ेगा, और मिलेनोसाइट को अफेक्ट करेंगे तो मेलेनिन कम बनेगा, मेलेनिन कम बनेगा तो डार्कनेस कम बनेगी, और इस तरीके से आपकी जो स्किन में एक्स्ट्रा डॉटेड पैचेस बनने लगे हैं ब्राउन कलर के, वो धीरे धीरे मिनिमाइज होते रहेंगे, और यही आपके क्रीम काम करते हैं। दूसरा, अगर आप देखो तो आपके स्किन के उस पर्टिकुलर पार्ट की सेंसिटिविटी बढ़ जाती है, वहां पे थोड़ा सा रेडनेस, थोड़ा सा आपको एक पेन जैसा, कभी कभी स्वेलिंग जैसा एहसास होने लगता है। तो वहां भी आपके बॉडी के पर्टिकुलर पार्ट में हम अगर एंटी एसिड रख दें जो कि आपके एंटी इंफ्लेमेटरी एक्टिविटी रखते हैं, जैसे कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स वगैरह, तो वो दोनों मिलकर के आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और यही तो था कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला। चलिए अब बात करते हैं एक एक ड्रग के बेसिक मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में।
पहला जो ड्रग मेरे हाथ में था उसका जो नाम है वह है Melapik HQ, जिसका एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है hydroquinone cream United State Pharmacopoeia के गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली। तो ये जो आपका कॉन्स्टिट्यूएंट है हाइड्रोक्विनोन, ये एक ऐसा एजेंट है जो हाइपर पिगमेंटेशन को कम करता है, जो मिलेनोसाइट के ओवर एक्टिविटी को कम करता है, जिससे मेलेनिन का सिक्रेशन कम होता है और जिससे मेलेनिन का सिक्रेशन अगर कम होगा तो आपके जिस पर्टिकुलर पार्ट में डार्क पैचेस बन रहे थे, ज्यादा ब्राउन कलर में dot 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 itchy marks बन रहे थे, उसको हम आसानी से कम कर सकते हैं। उसके बाद जो दूसरा प्रोडक्ट मेरे हाथ में था जिसका ब्रांड नेम था Desosoft और एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है आपका डेसोनाइड। ये एक ऐसा कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स है जो माइल्डर इन नेचर होता है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड के काम करने के तरीके ऐसे हैं कि आपकी बॉडी में जिस पर्टिकुलर पार्ट पे आप अप्लाई कर रहे हो वहां पे अगर कोई इन्फ्लामेशन हो रहा है, सूजन जनरली हो रहा है, रेडनेस अगर हो रहा है, तो उसके पीछे एक केमिकल काम करता है जिसे हम बोलते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन। तो अगर ये प्रोस्टाग्लैंडिन बनेगा तो उसके कारण से इन्फ्लामेशन, रेडनेस, इची मास जैसे बनने को देखने को मिल सकता है। आप जब इस क्रीम को अप्लाई करोगे तो ये जो क्रीम का कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स है उस प्रोस्टाग्लैंडिन के बनने के प्रोसेस को कम कर देता है, जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन हो रहा है, जिसकी वजह से रेडनेस आ रही है, उसी को अगर आप कम कर दोगे तो वो फर्दर प्रोग्रेस होने से तो रुक जाएगा। तो इस तरीके से ये वाला ड्रग काम करता है। अब बात आती है कि दोनों को मोस्टली कंबाइन क्यों करते हैं। उसके पीछे सिंपल सा लॉजिक ये है कि अगर आपके इस पर्टिकुलर पार्ट में कुछ झाइयां बन रही हैं, एक्स्ट्रा डार्क पिगमेंट बन रहा है, तो उसमें इची मास भी जनरेट हो रहा होगा, वहां पे सेंसिटिविटी भी बढ़ रही होगी, धूप के कॉन्टेक्ट में जा रहे होंगे तो वहां पे आपको एक इची जैसा एहसास भी हो रहा होगा, प्रोग्रेशन भी बढ़ रहा होगा। तो मैं तो कहूंगा इसके साथ दो प्रोडक्ट को और भी यूज कर देना चाहिए, वह है आपका एंटी सनबर्न क्रीम और दूसरा आपका मॉइस्चराइजर, जिसके उपयोग के बारे में आपको बता दूंगा। तो जब आप इन दोनों को प्रॉपर मात्रा में मिलाते हो, जो कि आपके डॉक्टर आपको सलाह देंगे आपकी सिचुएशन देखने के बाद, उसके आप जब इसे अप्लाई करते हो तो वो दोनों अपना अपना काम करते हैं, यानी कि आपके डार्क मेलेनिन को कम करते हैं, आपके इन्फ्लेमेशन को कम करते हैं, तो दोनों मिलकर के आपके प्रॉब्लम को कम करने का काम करते हैं। अब इसमें अप्लाई कैसे करना है? अप्लाई करने का तरीका बहुत सिंपल है। जब जब भी आप इस प्रोडक्ट को यूज कर रहे होंगे, कोशिश करिएगा कि साबुन से आप अपने फेस को वॉश ना करें। ये मैंने पहले भी बात किया हुआ है, खुजली के बारे में बात किया हुआ है। साबुन यानी कि एक ऐसा एजेंट जिसमें सर्फेक्टेंट की जो मात्रा है वो कंपेरेटिवली आपके फेस वॉश से ज्यादा होती है। तो सर्फेक्टेंट आपकी स्किन, खास करके फेस की स्किन जो कि बहुत ज्यादा थिन और डेडिकेटेड होती है, नाजुक होती है, उसको हार्म पहुंचा सकती है, उसकी केमिकल कुछ ना कुछ बैलेंस कर सकते हैं, जिससे ये प्रॉब्लम होता रहता है। और सर्फेक्टेंट के रेसिड्यू अगर रह गए तो ड्रग का कॉम्बिनेशन यूज करने पे उनके साथ इंटरेक्शन होने के भी चांसेस रहते हैं। जैसे कपड़े धोने के बाद आप कभी कभी महसूस करते हो कि कपड़ों के रेशों में साबुन अभी अच्छे से गया नहीं है, और वो साबुन जब नहीं जाएगा, रुक जाएगा, तो कपड़े के रेशों को नुकसान पहुंचा सकता है। कुछ ऐसे ही समझ लो कि आपके स्किन के जो सेल्स हैं वो रेशे हैं, साबुन अगर उसमें अच्छे से साफ आपने नहीं किया या बार बार अप्लाई किया तो वो उसको डैमेज पहुंचा सकते हैं। अब उसके ऊपर अगर आप इस तरह के क्रीम को अप्लाई करोगे तो maybe that's depend upon the type of cream, their active constituent, वो इंटरेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना चाहिए with help of some गुड क्वालिटी फेस वॉश, उसके बाद अच्छे टॉवेल से ड्राई कर लेना चाहिए। ड्राई करने के बाद इन दोनों को मिक्स करके प्रॉपर प्रपोर्शन में, प्रॉपर क्वांटिटी में, as per your guidance medical practitioner आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद अपने हाथों को अच्छे से वॉश कर लें, क्योंकि अगर आपके हाथ गलती से मुंह या आंख पे चलते हैं तो आपको इरिटेशन कॉज कर सकते हैं। इसके बाद कुछ समय बाद या तो इसे आप क्लीन ऑफ कर दें लगभग 2-3 घंटे बाद, या अगर आप रात में अप्लाई कर रहे हैं तो इसे रह सकते हैं। ये पूरी तरह से डिपेंड करेगा कि आपका कंडीशन कैसा है और आपके डॉक्टर आपको कैसी सलाह दे रहे हैं। उसके बाद एक चीज और आपको ऐड कर देनी चाहिए, वह अच्छी क्वालिटी का सनस्क्रीन। जब कभी भी आप धूप में निकलते हैं तो जैसा कि मैंने बताया आपके बॉडी में हर जगह मेलेनोसाइट प्रेजेंट होते हैं, जिसके कारण से ये मेलेनोसाइट धूप में जाने के बाद यूवी से आपको बचाने के लिए पिगमेंटेशन करना स्टार्ट करते हैं, मेलेनिन सिक्रीट करना स्टार्ट करते हैं, वो प्रोसेस बूस्ट होने लगता है। तो ये मेलेनिन अगर बनेगा तो आपके चेहरे पर डार्कनेस लिखेगा। इसलिए लोग ये कहते हैं ना कि धूप में मत जाओ काले हो जाओगे। तो धूप का काले होने से यही संबंध है कि धूप के प्रेजेंस में, यूवी के प्रेजेंस में मेलेनोसाइट ओवर एक्टिव होते हैं। और ओवर एक्टिव होने के बाद ज्यादा मात्रा में मेलेनिन प्रोड्यूस करते हैं। मेलेनिन एक कलर इंपार्ट करने वाला पिगमेंट है, तो डेफिनेटली स्वाभाविक सी बात है कलर डार्क थोड़ा जाएगा। इसलिए आपको इस सनस्क्रीन को लगा करके धूप में जाना चाहिए अगर आप धूप से ज्यादा एक्सपोज होते हैं तो। इस क्रीम को लगाने के कुछ एक प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकते हैं, बहुत कॉमन है, इजीली गो चले जाते हैं, कोई बड़ी बात नहीं होती। वह कुछ समय बाद आपको स्किन में पीलिंग का एहसास होगा, यानी कि लगेंगे थोड़े थोड़े छिलके निकल रहे हैं, that is absolutely normal. थोड़ा ड्राइनेस भी आपको महसूस हो सकता है, इसीलिए मैंने कहा कि इसके लिए एक अच्छा जो मॉइस्चराइजर है वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, वो भी आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ले सकते हैं, ऑल्दो डॉक्टर आपको सजेस्ट कर ही देंगे। तो इस तरीके से लगाने के बाद थोड़े देर बाद जब आप वॉश आउट करोगे तो आप मॉइस्चराइजर लगा सकते हो, धूप में निकलने से पहले आप सनस्क्रीन लगा सकते हो। तो ओवरऑल चारों तरफ से प्रोटेक्शन होने के बाद आपका जो झाइयां थी इसका जो प्रोग्रेसिव रेट था वो काफी कुछ कंट्रोल में हो जाएगा। और प्रोग्रेशन यानी कि उसके बढ़ने को, प्रोसेस को रोक देना, उसका एक treatment का एक हिस्सा है। इस तरीके से आपके जो आज के ड्रग हैं वो काम करते हैं। अगर आपके डॉक्टर ने आपको एक भी दिया है तो वेल एंड गुड, अगर आप दोनों को कंबाइन करने के लिए दिया गया है तो भी दोनों मिलकर के सिनर्जिस्टिक इफेक्ट की तरह काम करेंगे। तो ये था हमारा आज का छोटा सा cosmetic related videos. I hope कि आपको चीजें अच्छी लगी होंगी। Thank you, take care.